Hello everyone, my name is Pawan Tiwari और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Maths by Pawan Tiwari में। तो देखिए, मैंने आपसे बोला था कि मैं आपको SALARY को लेकर एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा क्योंकि SALARY आ चुकी है, ठीक है। तो कुछ दिनों पहले मैंने टेलीग्राम पे मैंने सेंड नहीं करी थी, बट कुछ लोगों ने मेरे से पूछा था आके टेलीग्राम पे प्राइवेट में कि आपकी क्या SALARY है, पे स्लिप आपकी आई है या नहीं है, तो मैंने उनको सेंड किया था, ठीक है। बट अभी मैंने सभी को नहीं बताया था कि पे स्लिप मेरी आ चुकी है, क्योंकि 28 को स्लिप आ जाती है, बट आपकी SALARY जो है, जैसे POSTAL ASSISTANT में आपकी SALARY जो है वो 30 SEPTEMBER को मेरी आ चुकी थी, ठीक है। तो मुझे इस पर वीडियो बनाना था थोड़ा सा, क्योंकि जब मैं तैयारी कर रहा था देन तब मैं भी सर्च करता था कई चीज़ों को कि कैसी क्या SALARY रहती है, कितनी SALARY आती है, ठीक है। तो काफ़ी क्यूरोसिटी रहती है, तो मुझे इतना जेन्युइन कहीं पे भी नहीं मिलता था, जैसा कई लोगों ने डाल रखा था, बट वो काफ़ी पुराने भी होते थे, ठीक है। तो एकदम से करंटली नहीं होते थे, तो काफ़ी एक आइडिया नहीं लगता था। तो आज मैं आपको वो पे स्लिप दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो ये पे स्लिप पड़ी हुई है, इसको थोड़ी देर में हम लोग देखेंगे। उससे पहले एक मैसेज मुझे आपको देना था कि जैसे कि आज एक मैथ्स का वीडियो मैं यहाँ पे अपलोड करने वाला हूँ, वो वीडियो आपका अपलोड हो जाएगा अप्रॉक्स नाइन टू नाइन थर्टी मैं उसको अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो आपका एक वीडियो आ जाएगा और उस वीडियो में क्या-क्या रहेगा वो थोड़ा सा उस पर मैं 2 मिनट आपका लेना चाहूँगा कि उस वीडियो में एक्चुअली जो वो वीडियो है वो उन लोगों के लिए है जिनकी मैथ जो है या कोई chapter just like trigonometry, mensuration केवल उनको 20% आता है, ठीक है। जो ऐसे लोग हैं जिनको 80 से 90% कोई चैप्टर आता है, देन मैं उनको कहना चाहूँगा कि वो मॉक देते रहें, दिन में डेली 2 मॉक अगर वो दे रहे हैं देन उनके लिए मोर देन सफिशिएंट है। अपने वीक पॉइंट्स पे काम करें और उस चैप्टर में और कितना वो डीपली ज्ञान ले सकते हैं उसके लिए गगन प्रताप, अभिनय शर्मा या फिर बुक्स का वो हेल्प ले सकते हैं। उसके अलावा मॉक टेस्ट या क्विजेस उस पर्टिकुलर चैप्टर की, जैसे आप अगर टेक्स्ट बुक खरीदते हैं, आप ग्रेडअप खरीदते हैं, तो सेक्शनल टेस्ट का भी प्रोसीजर होता है, ठीक है। सेक्शनल टेस्ट होते हैं, तो उस पर्टिकुलर टॉपिक के मैक्सिमम क्वेश्चन करने का ट्राई करें, जस्ट लाइक पीडीएफ सॉल्व करें। तो उनको मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं समझा सकता हूँ। मेरा जो पर्सनली एक तरीके से पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि मैं उनकी कुछ हेल्प कर पाऊँ लास्ट के 10 डेज़ में, जो केवल 14-15 क्वेश्चन कर पा रहे हैं मैथ में, तो कहीं ना कहीं, ठीक है, जैसे कुछ लोगों का मेंसुरेशन थोड़ा वीक है तो एक छोटा सा आइडिया मैं दूंगा। बाकी एक क्लास, जैसे एक, एक क्लास आ जाएगी, एक क्लास कल आएगी, बट परसों जो संडे को एक क्लास आएगी उसमें मैं मेंसुरेशन और ट्रिग्नोमेट्री और अलजेब्रा का थोड़ा थोड़ा एक आइडिया आपको दूंगा, केवल केवल बेसिक का। बेसिक मतलब जिनको बिल्कुल नहीं आता है उनको भी काफ़ी कुछ समझ में आएगा, ठीक है। ज्योमेट्री का भी मैं देने का कोशिश करूंगा एक बेसिक आइडिया आपको कि आपको अगर बिल्कुल भी नहीं आता, जैसे लाइक आपको इन रेडियस, सरकम रेडियस के बारे में भी नहीं आता है कि अंतःकोण, बाह्य कोण क्या होता है, क्या वैल्यू होती है, कैसे क्या फॉर्मूला होता है, क्या थ्योरम्स होती हैं, देन आपको एक अच्छा खासा आइडिया मिलेगा। तो दस दिन में मैं कोशिश करूंगा कि कुछ क्लासेस आपको अच्छी दे पाऊँ, आपको कुछ सिखा पाऊँ, स्पेशली फॉर बिगिनर्स, ठीक है। बिगिनर्स को थोड़ा सा उसमें हेल्प मिलेगी। जिनका लेवल 75 टू 80% ऑलरेडी मैथ में है वो मॉक से जाके अपना प्रैक्टिस करें, क्विजेस दें, बुक्स लगाएं। अदरवाइज़ आप काफ़ी अच्छे अच्छे टीचर्स हैं जिन्होंने और अच्छा पढ़ा रखा है या पढ़ा रहे हैं, वहाँ पे जाके आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे टाइम वेस्ट करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब आते हैं, जैसा कि दो चीज़ों का और डाउट आ रहा है कि इतने सारे पेपर्स आ रहे हैं, इतने सारे रिजल्ट आ रहे हैं, ठीक है, स्किल टेस्ट को लेकर क्वेश्चंस आ रहे हैं, डीवी को लेकर आ रहे हैं, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव को लेकर आ रहे हैं, उसके अलावा आपका टाइपिंग को लेकर कई सारे डाउट्स आ रहे हैं। तो संडे को इस बार जो लाइव सेशन होगा, लाइव सेशन मैं हमेशा लेता हूँ संडे को, तो इस बार भी, इस बार का जो लाइव सेशन होगा वो शायद हम राजहंस और मुकुल सब लोग साथ में रहेंगे और उस लाइव सेशन को लेंगे। देन आप वहाँ पर अपने डाउट्स को पूछ सकते हो और कोशिश करेंगे कि आपके वहाँ पर डाउट्स क्लियर कर पाएँ। इसके अलावा डिस्क्रिप्टिव और टाइपिंग को लेके एक पर्टिकुलर वीडियो इस संडे को मैं डालने की कोशिश करूंगा, तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए। आपको यहां से लगातार बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस देखने को मिलने वाले हैं। ऑलरेडी अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आप टेलीग्राम चैनल पर नहीं है देन टेलीग्राम चैनल भी आप ऐड कर सकते हैं, वहाँ पे डाउट्स आप अपने पूछ सकते हैं मैथ्स के। इसके अलावा जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा वहाँ पे लिंक डालता हूँ, देन अगर आपसे यहाँ पर मिस हो रहा है कोई वीडियो देन आप वहाँ पर अगर रहते हो देन आपको सभी वीडियोज़ मिलते रहेंगे, ठीक है, प्रॉपर। उसके अलावा कुछ लोग ये कह रहे थे कि आप मैथ्स को क्यों नहीं पढ़ा रहे हो, जैसे मैंने मुझे कल वीडियो डालना था, मैंने नहीं डाल पाया मैं, क्योंकि थोड़ी तबीयत डाउन थी मेरी। तो उसके उनके लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि आप प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पर जाकर देखिए कि मैंने मैथ्स के 24 वीडियो CHSL के डाल रखे हैं, जो कि बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन हैं। इसके अलावा 16 वीडियो मैंने चैप्टर वाइज डाल रखे हैं, दस से पंद्रह से 20 वीडियो मैंने मेंस के डाल रखे हैं। तो ये वीडियो भी अगर आप देखते हैं देन आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो प्लीज़ आप प्लेलिस्ट में जाइए, मैथ्स के वीडियोस देखिए, उनसे भी आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। उसके अलावा अगर आप पूरे वीडियो ख़त्म कर देते हो देन आके आप यहाँ पे जो मैं 10 दिन का वीडियो बना रहा हूँ ये भी आपके लिए थोड़ा बहुत बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। अब आते हैं पॉइंट पे कि किस बारे में हम लोग बात करने के लिए यहाँ पर आए थे, ठीक है। तो आइए बात कर लेते हैं सैलरी की, ठीक है। तो सैलरी में क्या रहा कि इस पर भी मैं कुछ बात करता हूँ कि देखिए आप पहले ध्यान सुनिएगा। 17 अगस्त से मेरी ट्रेनिंग स्टार्ट हुई थी जो कि चली थी 29 अगस्त तक, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर एक चीज़ ये देख रहे हो कि इक्यावन हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये इन हैंड मुझे मिला है, मतलब बावन हज़ार के अप्रॉक्स। टोटल सैलरी जिसे ग्रॉस सैलरी बोलते हैं वो है छप्पन हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। तो इतनी ज़्यादा सैलरी, क्योंकि भाई पोस्टर्स में इतनी सैलरी तो नहीं होती है। तो आपको मैं यहाँ पे एक चीज़ दिखाता हूँ, उसको आप ध्यान से देखिएगा अगर आपके में क्लियर नहीं दिख रहा है, क्योंकि मैंने ये लैपटॉप में स्क्रीनशॉट लिया था, ठीक है। मैंने अभी इसका प्रिंट स्क्रीनशॉट फ़ोन में नहीं निकाल पाया क्योंकि नेट की वजह से कुछ इशू थे, तो सैप में नहीं निकलता है। तो आप लोग थोड़ा समझिएगा, आपको दिख रहा होगा क्योंकि मुझे विजिबल है तो आपको भी विजिबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं समझाता हूँ आपको कि ये जो आपको एरियर दिख रहा है ना अठारह हज़ार चार सौ उनचास, ये एक्चुअली में अगस्त की सैलरी है, ठीक है। तो ये अगस्त की सैलरी को अगर आप हटा दोगे, ठीक है, और आ, ये तो ग्रॉस सैलरी का होता है पूरा, ठीक है।
तो क्या क्या आपकी एक मंथ की सैलरी में रहता है? पच्चीस हज़ार पाँच सौ आपका बेसिक पे है, ठीक है, वो आपका रहता ही है, ठीक है। तो मैं आपकी आपको दिखाता हूँ, चार हज़ार तीन सौ पैंतीस ये आपका डीए है जो कि सोलह परसेंट होता है, ठीक है। तो चार हज़ार तीन सौ पैंतीस, इसको मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ यहाँ पे, चार हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये आपका डीए है, डीएनएस अलाउंस होता है, ठीक है। उसके अलावा छः सौ बारह रुपये डीए पे टीपीए मिलता है, ठीक है, छः सौ बारह रुपये, ठीक है। ये वाई सिटी की एक्चुअली मैं देखिए मैं सब बता देता हूँ आपको, ये वाई सिटी की सैलरी है, कानपुर में रहता हूँ, कानपुर वाई सिटी में आता है। उसके अलावा भी कुछ कान कुछ वाई सिटीज़ में आपका टीए जो होता है वो छत्तीस सौ ना मिल के अठारह सौ मिलता है, ठीक है। तो मेरी सिटी में छत्तीस सौ मिलता है, देन ये एक एडवांटेज है, दैट इज़ वाई सैलरी भी थोड़ी सी बढ़ के मिलती है, ठीक है। अब बात आ जाती है कि इतना जो आपको बाकी एच आर ए कितना मिलता है, चार हज़ार अस्सी मिलता है, ठीक है। तो ओवरऑल आपका इस तरीके से चीज़ें रहती हैं, ठीक है। डीए मिलता है, हाउस रेंट मिलता है, अलाउंस मिलता है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है। देखिए डीए इस टाइम सत्रह परसेंट, सॉरी जो मैंने बताया था सत्रह परसेंट डीए है इस टाइम, तो शायद सत्रह परसेंट पचासी आठ पचासी आठ तिरानवे और आठ चौंतीस आठ, ठीक है। तो ये सत्रह परसेंट है जो कि कम हो गया कोविड के चक्कर में, नहीं तो ट्वेंटी वन परसेंट हो गया था शायद, ऐसा ही कुछ था। बाकी सत्रह परसेंट ये हो गया जो कि आपका बेसिक पे पे मिलता है, ये आपका डीए पे टीपीए मिलता है छः सौ बारह रुपये, परसेंटेज आप निकाल लीजिएगा जो भी हो। चार हज़ार अस्सी रुपये जो है वो है आपका एच आर ए जो कि सोलह परसेंट मिलता है, सोलह परसेंट। और अगर आप एक्स सिटी में हैं देन आपको चौबीस परसेंट मिलेगा, अगर दिल्ली में हो तो आपको चौबीस परसेंट मिलेगा। उसके अलावा टी ए जो है वो छत्तीस सौ हमारी सिटी में मिलता है वाई सिटी में, और वाई सिटी के कुछ सिटीज़ में आपका टी ए जो है वो अठारह सौ भी मिलता है, ठीक है। तो वो आपका जहाँ पे होगा उस हिसाब से देख लिया जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> अगर आप इन सबको ऐड करोगे एरियर को हटा के, ठीक है, इसको मैं हटा देता हूँ दोबारा। अगर आप एरियर को हटाते हो, इसको हटाते हो क्योंकि ये अगस्त का है, ठीक है, तो आपका इन सबको ऐड करने पे जो बनेगा वो बनेगा अड़तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस, ठीक है। मैंने ऐड किया था तो यही बना था अड़तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस। अब उसमें से क्या क्या डिडक्ट होता है, क्या घटेगा, तो ये तो नहीं घटेगा एक हज़ार चार सौ चवालीस, क्यों? क्योंकि ये अगस्त का कटा है। एनपीएस जो कटा है वो अठारह हज़ार चार सौ चालीस का एनपीएस कटा। एनपीएस के बारे में बात करेंगे कि एनपीएस कितना कटता है, ठीक है। तो अगर एक मंथ की मैं बात करूं, एक मंथ की अगर मैं केवल बात करता हूं, ठीक है, केवल September की अगर मैं बात करता हूं तो अड़तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस रुपये जो है वो September का ग्रॉस सैलरी है, ठीक है। September की जो ग्रॉस मतलब कह सकते हो टोटल सैलरी आप कह सकते हो, ठीक है। लेकिन इन हैंड कितना मिलेगा आपको, तो इन हैंड में आपका एक तो ये कटेगा दस रुपये, ये कटेगा पता नहीं क्या है, और ढाई सौ रुपये सी जी एच एस कार्ड जो कि मेरा बना नहीं है बट कट जाता है, तो आप ऑनलाइन अप्लाई करके बनवा सकते हो, ठीक है। तो दो हज़ार नौ सौ चौरासी रुपये ये, दस रुपये ये और ढाई सौ रुपये ये, इसका मतलब लगभग आपका तीन हज़ार दो सौ के अप्रॉक्स रुपये यहाँ से कटता हुआ आपको दिख रहा है, इवन ज़्यादा। तो तीन हज़ार दो सौ रुपये अगर आप यहाँ से काटोगे, ठीक है, तीन हज़ार दो सौ रुपये अगर आप काटोगे तो आपको जो इन हैंड मिलेगा वो मिलेगा चौंतीस आठ सौ के प्लस, ठीक है। तो ये नेक्स्ट मंथ से मुझे ये सैलरी मिलेगी, ठीक है, चौंतीस हज़ार आठ सौ प्लस जो भी है वो आप ऐड कर लीजिएगा, मैंने एग्जैक्टली नहीं देखा। तो चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये आपको इन हैंड सैलरी मिलेगी, ठीक है। तो आपका एक डाउट क्लियर हो गया, इस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, ठीक है। और डीए फिलहाल सत्रह परसेंट है और एच आर ए आपका सोलह परसेंट है वाई सिटी में, ठीक है। बाकी ट्रांसपोर्ट अलाउंस टी ए मेरी सिटी में छत्तीस सौ मुझे मिल रहा है, कुछ जगह पे वाई सिटीज़ में अठारह सौ भी मिलता है, ठीक है। तो ये सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए हैं। बाकी डीए पे टीपीए मिलता है छः सौ बारह रुपये। एक बात और कर लेते हैं यहाँ पर एनपीएस की कि एनपीएस किस टाइप से कटता है, ठीक है। तो एनपीएस के बारे में अगर हम बात करें तो जो मैंने अभी कुछ अपने सीनियर्स से, क्योंकि मुझे कोई आइडिया नहीं था एनपीएस का, तो मैंने उनसे पूछा है, तो उन्हें मुझे ये पता चला है कि डीए जो बेसिक पे आपका है, थोड़ा मैं यहाँ लिख देता हूँ पच्चीस पाँच सौ, ठीक है, पच्चीस पाँच सौ आपका बेसिक पे है, और आपका जो डीए है, डीए चार हज़ार तीन सौ पैंतीस, ठीक है, तो पाँच तीन आठ नौ और दो, उनतीस हज़ार आठ सौ पैंतीस। तो ये आपका मतलब बेसिक पे प्लस डीए, ठीक है, का दस परसेंट, ठीक है, इसका दस परसेंट जो होता है वो आपका जो होता है वो एनपीएस कटता है, ठीक है, वो आपकी सैलरी से कटता है। तो ये जो आपको दिख रहा है दो हज़ार नौ सौ चौरासी रुपये, ये मेरी सैलरी से कटा। अब गवर्नमेंट का क्या हिस्सा होता है इसमें, तो ये जो उनतीस हज़ार आठ सौ पैंतीस है इस पर चौदह परसेंट, ठीक है, चौदह परसेंट गवर्नमेंट आपको देती है, ठीक है। तो अगर आपका इतना है देन चौदह परसेंट अगर आप तीस हज़ार का निकालते हो तो लगभग आपको बयालीस सौ रुपये, अगर आपका तीन हज़ार आपकी सैलरी से कट रहा है देन बयालीस सौ रुपये गवर्नमेंट आपके एनपीएस में डाल रहा है, ठीक है। तो चार आठ और नौ दो ग्यारह और एक चार छः सात, मतलब लगभग बहत्तर सौ रुपये, बहत्तर सौ रुपये आपके चौबीस सौ ग्रेड पे की जॉब में बहत्तर सौ रुपये आपका एनपीएस हर महीने जमा हो रहा है, ठीक है। तो ये भी एक तरीके की सैलरी है, सेविंग है आपकी, इन फ्यूचर मिल सकती है आपको, ठीक है। तो आ, मुझे उम्मीद है कि आपको यहाँ से काफ़ी क्लैरिटी मिली होगी। बाकी अगर आपके कोई भी डाउट है, अदर डाउट अगर आपके हैं, देन आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। इसके अलावा लास्ट में मैं फिर वही बात कहना चाहूँगा आपसे कि आ, आप लोगों को कहीं ना कहीं प्लेलिस्ट में जाकर मेरे सारे वीडियोस को देखना चाहिए, मैथ्स के वीडियोस चाहे वो स्ट्रैटेजी वीडियोस हो। उसके अलावा आप लोग टेलीग्राम पे भी ऐड हो सकते हो, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा। लगातार आप मेरे कॉन्टैक्ट में बने रहिए through my YouTube channel, then आपको बहुत सारे descriptive typing and then DV skill test के बारे में काफ़ी नॉलेज मिलता रहेगा, क्योंकि एसएससी का मुझे अच्छा एक्सपीरियंस है। देन मैं कोशिश कर रहा हूँ इस प्लेटफॉर्म के थ्रू कि आपको काफ़ी चीज़ें पता चलें। दोस्तों को चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व हो इन वीडियोज़ में, और भी आपको बहुत ज़्यादा काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो मैं आज से स्टार्ट करने वाला हूँ सीरीज़, उसे बिल्कुल फॉलो करिएगा, ठीक है, आपको फ़ायदा होगा। अगर आप बिगिनर्स हैं या आपका कोई फ्रेंड बहुत बिगिनर जिसने अभी अभी तैयारी स्टार्ट करी, देन वो आप उनको इन वीडियोज़ को सजेस्ट कर सकते हो, चैनल को सजेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video, bye bye, take care, have a good day.